वैसे तो इन दिनों बॉलीवुड की लंका लगी हुई है। बॉलीवुड की हर बड़ी फ़िल्म बॉक्स ऑफ़िस पर बुरे तरीके से पिटती हुई नज़र आ रही है। ऐसे में आज बॉलीवुड की एक और फ़िल्म release हुई है, जिसका नाम है Liger. साउथ इंडस्ट्री के लोकप्रिय अभिनेता Vijay deverkonda और Bollywood actress Ananya Panday starrer Liger आज 25 अगस्त के दिन सिनेमाघरों में release हो गई है। आपको बता दें कि जब फ़िल्म का ट्रेलर release किया गया था, तब दर्शकों के अंदर इसे देखने का काफ़ी क्रेज था। लेकिन फ़िल्म के release होने के बाद सोशल मीडिया पर आ रहे फ़िल्म के रिव्यूज़ ने फैंस को थोड़ा निराश किया है। आपको बता दें कि साउथ के सुपरस्टार Vijay deverkonda की फ़िल्म Liger को देखने के बाद फ़िल्म क्रिटिक्स और दर्शकों से मिला जुला रिस्पांस आ रहा है। ऐसे में अब खुद को बॉलीवुड के नंबर वन फ़िल्म क्रिटिक और ट्रेड एनालिस्ट बताने वाले कमाल खान उर्फ़ के आर के के आर के ने भी Vijay deverkonda और अनन्या पांडे स्टारर फ़िल्म Liger की खिल्ली उड़ाई है। आपको बता दें कि के आर के ने भी फ़िल्म की मज़ाक उड़ाते हुए कई ट्वीट्स किए हैं। के आर के ने अपने ट्विटर अकाउंट पर एक ट्वीट किया जिसमें उन्होंने लिखा कि सबसे बड़े थिएटर में Liger को अकेले देखने का समय आ गया है। क्या शानदार ओपनिंग की है। करण जौहर भाई, आपकी तो लाइफ बन गई। वैसे आपको बता दें कि के आर के करण जौहर को बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं और वो करण जौहर की लगभग सारी फ़िल्मों को ट्रोल करते हुए नज़र आते हैं। और Vijay deverkonda की फ़िल्म Liger को भी करण जौहर ने ही प्रोड्यूस किया है। वहीं करण जौहर की इन दिनों लगभग सारी फ़िल्मों को बायकॉट किया जा रहा है। ऐसे में के आर के ने करण जौहर की फ़िल्म Liger का मज़ाक उड़ाते हुए एक और ट्वीट किया, जिसमें उन्होंने लिखा कि फ़िल्म को देखे हुए तीस मिनट हो गए और पहला एक्शन सीन भी निकल गया है। भगवान इस पूरी फ़िल्म Liger को देखने में मेरी मदद करो। आपको बता दें कि के आर के ट्वीट्स का सिलसिला यही नहीं थमा। उन्होंने आगे करण जौहर और बॉलीवुड के जाने माने प्रोड्यूसर आदित्य चोपड़ा पर निशाना साधते हुए ट्वीट किया। उन्होंने लिखा कि फ़िल्म Liger करण जौहर की फिल्मी नॉलेज का प्रमाण है। मैं पिछले दस सालों से कह रहा हूं कि करण जौहर और आदित्य चोपड़ा बॉलीवुड का नाम खराब कर रहे हैं, लेकिन लोग मेरी बात सुनने को तैयार नहीं है। बॉलीवुड के लोगों को करण जौहर और आदित्य चोपड़ा का बहिष्कार करना चाहिए। अगर वो लोग बॉलीवुड को बचाना चाहते हैं तो उन्हें ऐसा करना पड़ेगा। साथ ही के ने Liger के डायरेक्टर पुरी जगन्नाथ को भी नहीं छोड़ा। के ने उनकी भी खूब धज्जियाँ उड़ाई। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा कि 160 करोड़ रुपए खर्च करने के बाद भी पुरी जगन्नाथ के पास Liger का क्लाइमैक्स लिखने का समय नहीं था, इसलिए उन्होंने फ़िल्म बिना क्लाइमैक्स के ही खत्म कर दी। और यही है असली पैसे की बर्बादी। मुझे ये फ़िल्म देखकर ऐसा लगता है कि करण जौहर ने सड़क पर 160 करोड़ रुपए फूंक दिए। वैसे आपको बता दें कि करण जौहर के अलावा Liger की स्टार कास्ट Vijay deverkonda और अनन्या पांडे भी सोशल मीडिया पर बायकॉट हो रहे हैं, क्योंकि उन्होंने फ़िल्म के release होने से पहले मीडिया में यह कहा था कि बायकॉट वायकॉट जैसे छोटे मोटे ट्रेंड आते रहते हैं, इससे उनकी फ़िल्म को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, जिसको फ़िल्म देखनी होगी वो देखेगा। और ऐसे में लोगों ने यह कहना शुरू कर दिया था कि Vijay deverkonda साउथ में अच्छे खासे सुपरस्टार थे, लेकिन बॉलीवुड में आकर वो भी करण जौहर के चमचे बन गए हैं और उन्होंने भी करण जौहर की भाषा को बोलना शुरू कर दिया है। लोगों का गुस्सा इतना चढ़ गया कि उन्होंने कहा कि अब विजय को भी बताएँगे कि बायकॉट का असली मतलब क्या होता है। खैर दोस्तों, फ़िल्म तो release हो गई है, लेकिन अब ये देखना होगा कि ये फ़िल्म भी बॉक्स ऑफ़िस पर कुछ कमाल कर पाती है या फिर बॉलीवुड की दूसरी फ़िल्मों की तरह ये भी बॉक्स ऑफ़िस पर बुरे तरीके से flop हो जाती है। आपका इस बारे में क्या कहना है, कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर लिखें।